हेलो स्टूडेंट्स, कल की मीटिंग के बाद एक चीज़ कंफर्म यहाँ पे हुई थी कि एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जा सकते हैं, चाहे फिर वो एक लिमिटेड सब्जेक्ट के जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं उनके एग्जामिनेशन क्यों ना कंडक्ट कराए जाएँ। यहाँ पे न्यूज़ 18 के ऑफिशियल जो उनका न्यूज़ पेज है उस पर डायरेक्टली यहाँ पे एक न्यूज़ पब्लिश की गई है कि जो C B S E twelfth board की जो एग्जामिनेशन है वो लाइकली 15 अगस्त से 26 अगस्त के बीच में यहाँ पे कंडक्ट कराए जा सकते हैं। इनको कोई भी इनके जो मीडिया में सोर्सेस होंगे या फिर इनसाइडर जो सोर्स होंगे उनसे इनको ये इन्फॉर्मेशन मिली है। इन्होंने पूरा आर्टिकल जो है यहाँ पे दिया हुआ है। मैं इस पूरे आर्टिकल की लिंक जो है वो कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, आप जाके खुद एक बार क्रॉस चेक कर सकते हैं। ये जो इनका न्यूज़ आर्टिकल है इन्होंने कुछ टाइम पहले यहाँ पे पब्लिश किया हुआ है और इन्होंने ये कहा कि सीबीएसई ने जो प्रपोज़ किया है कि जो एग्ज़ाम है ट्वेल्थ के वो 15 अगस्त से लेके 26 अगस्त तक वो कंडक्ट करा सकते हैं। फिलहाल जो फाइनल डिसीजन है, फाइनल डिसीजन हो या फिर डेट शीट हो, ये आपकी फर्स्ट जून को यहाँ पे आनी है। इनके सोर्सेज के अकॉर्डिंगली जो सीबीएसई ने प्रपोज किया है कि एग्जाम कंडक्ट आपकी 15 जुलाई से 26 अगस्त तक हो, रिजल्ट हम सितंबर में डिक्लेयर कर देंगे। और यहाँ पे लिखा कि फाइनल डिसीजन जो है वो एजुकेशन मिनिस्ट्री को लेना है, तो वो फर्स्ट जून को फाइनल डिसीजन यहाँ पे लेंगे। आप बताएं, यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि जो एजु जो आपके एग्जाम होंगे वो रेगुलर जो सीबीएसई का प्रोटोकॉल होता है उसके तहत नहीं होंगे। एग्ज़ाम का टाइम या फिर एग्जामिनेशन के पैटर्न में कुछ चेंज कर यहाँ पर दिया जाएगा। अब यहाँ पे पहली बात यही आती है कि अगर आप एग्जाम के पैटर्न में और कुछ में चेंज कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स को थोड़ा सा और टाइम लगेगा उस पैटर्न के लिए। तो यहाँ पे एक तारीख को ही अगर डेट आप देते हैं तो फिर ठीक है 15 तक, लेकिन अगर आप और डिले करते हैं और एग्जाम पैटर्न और इसी साल से चेंज अगर इस साल के लिए कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स को यहाँ पे प्रॉब्लम होगी। पॉइंट वन यहाँ पे ही आता है। नेक्स्ट बात करें कि इफ़ प्लान बी की बात करें, यहाँ पे एक्सेप्टेड है तो यहाँ पे कुछ एमसीक्यू जो है, there will be only MCQ and very short type question in the examination जो आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। मीन्स आपको जो अगर पैटर्न चेंज हो जाता है तो यहाँ पे कुछ एमसीक्यू और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन जो है वो आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। आप यहाँ को ये भी बता दें कि जो एग्ज़ाम है, दिल exam will be conducted in the same school where students are enrolled. जो एग्ज़ाम है, सीधी सी बात है, जिस स्कूल में आपने एडमिशन ले रखा है उसी स्कूल में ये सारे एग्ज़ाम आपके होंगे। यहाँ पे कोई भी जो न्यूज़ सोर्सेस है उन्होंने पीटीआई एजेंसी को ये बात बताई है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया आप जानते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पे थी। अब बात अगर ये करें कि अगर सीबीएसई के जो एग्जामिनेशन हैं आपके जो फर्स्ट फेज़ इन्होंने रखा है कि 15 जुलाई से फर्स्ट अगस्त तक हम एक फ़ेज़ रखेंगे, इसमें एग्जामिनेशन कंडक्ट कराएंगे, और जो सेकंड फेज़ होगा वो आपका एट्थ अगस्त से ट्वेंटी सिक्स अगस्त तक जो है वो आपका यहाँ पे सेकंड फेज़ यहाँ पर रखा जाएगा एग्जामिनेशन के लिए। अब बात यहाँ पे ये आती है कि इसी बीच में आपका एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है नीट का। अब नीट का एग्जामिनेशन आप किस तरह से कंडक्ट कराएंगे? अगर आप सेकंड फेज़ में अगर आप इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इन सब के हैं, अगर उनको सेकंड फेज़ में रखते हैं तो पहले आपका नीट का एग्जामिनेशन हो जाएगा, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स को यहाँ पे टाइम चाहिए। तो अब एग्जामिनेशन जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है उसके ऊपर भी यहाँ पे आने लगा है कि क्या एग्जामिनेशन जो है बोर्ड के बाद होंगे। अगर ये शेड्यूल आपका फॉलो किया जाता है तो आपका ऑब्वियस है कि नीट का एग्जामिनेशन फिर यहाँ पे पोस्टपोन करना पड़ेगा। अब जो भी अपडेट्स और निकल के आएंगी वो अपडेट हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। Thank you.